हराम दोस्तों है वाइस आप सब अब सब अच्छे होंगे दोस्तों अभी कुछ दिन पहली दश्यरा को सब लोगों ने मनाया ये वीडियो इसी दिन आनद था ये कुछ दिन दश्यरे के दिन एक विशेश पक्षी की पूजा होती इसके दर्शन लोग करते हैं आज ये आप स हुआ समुद्र मंतन हुआ तो भगवान विश्णू के रूप है इनको हम कहते हैं भगवान कशप उनकी कवच्च पर मंदरांचल परवत उन्हें रख लिया था और जब समुद्र मंतन की रस्ती के काम किया वो शेश नांगे छोटे वाई वास्कुई ने किया तो दोस्तों समुद्र मंतन आरंब हुआ और उन्हें अपने मंदार अचल परवत अपने पीट पर रखा तब सब में पहले समुद्र मंतन से विश्ण निकला और उस विश्ण की ज्वाला से सभी देवता और असुर जलने लगे और उनकी जो कांती उनकी तेज़ फीक पड़ लगा फिर सभी ने भगवान शंकर जी की प्रात्ना करियों कि किसी चीज़ समल नहीं रही थी वो तो भगवान शंकर फिर माद प्रगट हुए और उन्हें हाते लिए अपने जलपी लिया और उसे पी गए लेकिन उन्हें अपने गले से नीचे कंट की नीचे उसो तन्य न होता है और दोस्तों कुछ जो अपना विश है शंकर जी घंतेवी से हलका से नेकल के प्रत्वीट पक गया जो कि जिसमें नाग बिच्छू और आदे जो जन्तु हैं उन्होंने ग्रहन कर लिया तो दोस्तों इस परकार नील कंट का जन्म हुआ दोस्तों इंडियन रोलर के नाम से मशूर नीलकंट एक लोता ऐसा पक्षी है इसे देखने शुमाना जाता है और खास तोर से दशेरे के दिन आप देखते होंगे दशेरे में बाइपास में लोग जाते हैं या तो फिर घर के सामने जो बिजितार होते हैं तो उनको देखत नीलकंट को शुमाना जाता है दोस्तों इनकी संक्या जो है बहुत कम हो रही आप देखें तो शहरी आवास अब आदी बढ़ रही है ट्रैफिक बढ़ रहा है पडूशन होर्न कई चीज़ें जो सब इन पक्षियों को जो धीर धीर अब देख और यह भी दिखती है अलाकि नीलकंट जी की बात हो रही तो दिन दिन की संक्या कम होती जा रही है ते दोस्त तो मैं बताना जा हॉँ कि नीलकंट रूलर जो प्रजाती होती है वो नीलकंट रोलर प्रजाती से संब्ध रखते हैं लेकि अन रोलर पक्षी के रंग भिन होते हैं नीलकंट डक्षेन एशिया भारत इंडोनेशिया इराक इसे देशों मिलते हैं नीलकंट परवदे शेत्र में भी अपने निवास रखते हैं यह प्रव अच्छा साय होता है करीब 27 इंच लंबा होता है आकारम मैने जैसे दिखता है दोस्तों बजन जो होता एक चीज़ और बताना चाहते हैं इस नील कंट को इंडियन डूलर भी कहते हैं क्योंकि नील कंट और तो समय एरोबिक्स मूव करता है और तो समय ये 360 डिगरी तक घूमता है निलकंथ मादा निलकंथ को आकशत करने के लिए हवा में गोते भी खाता है निलकंथ का प्रचिनन का समय हिंदुस्तान में है वो मई से जून के बीच होता है आम तोर पे जंगलों के समय और घांस की मैदान पे दिखाई दिख जाते हैं दोस्तों इनके अनकूल वातरवन नहीं होने का ये खंबों के किनारे अपने खंबे लगे होते हैं खंबों के तारों पे आपको मिल देखने असमें पर जोड़ी हुआ था कि यह नीलकंड आपको देखने मिल जाएंगे दोस्तों नीलकंड बीच कीडे मकौडे कहते हैं और यह किसान प्रीमी होता है खितों में पाज़ान में कीड़ों को खाकर फसलों को खड़ा बना से बचाता भी है इस जब फसलों की बहुत प्रत होती है दुस्तों बहुत तै आमीनो जंगली शेतन पक्षी को जो खेतों पे कीट नाश्रक छिड़कते हैं और उन कीट नाश्रक को खाने के लिए जब नीलकन टदू से पक्षी जाते हैं और नीलकन पक्षी का जो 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 बजाया जाए इसके लिए विशेश जो ध्यान दे रहे हैं पर इंदुस्तान में तो आप देखते हैं कि जब जिस प्रक्षी को याद करते हैं बदैल में ज्यामन टेरे जाते हैं कि लिए उसकर में एंसान किसी भी यह जा सकता है तब नीलगेंट की जाती तो फिक बना रहा हूं ने तो अभी तक वीडियो में ने बनाए नहीं तो में बात जो में बताया है समुद्र में निलकंड जी जनम हुए था भगवान शिव को निलकंड कहा जाता है विश प्रिया था और अपने गले में रोक कर रखा हुआ था कंड में विश को और वो नीला पड़ जो पक्षी है उनको बचाना ज़रूरी है क्योंकि हम है तो वह हैं थो हम है बहुत ज़रूरी है देबिजोवान जानवरों को भचाना उन्हें पर याप्शाट मात्रेतम बhجन पानि देना हमाईर जबाबदारी है परिशाशय की बात हो गरी की श्चत पर पानि दखें, द दोस्तों प्रक्प्रक्पप्रकर के एपने धर में उंको डाना पानी दें और इह सबुस्टत करें अगर आप मेरे बुटिम नएह तो प्रीज्स तो कै्मे डॉच यहग जो स्काइब मैं चैनल शेर कमेंट कट लाइक और दोस्तों आपका दिन चोबो मेरे विडो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद लाइक और दोस्तों आपका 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 दोस झाल